देखो इस प्रॉब्लम में क्या बताया गया है, यहाँ पे बताया गया है x minus and A plus, ये दो आयन कहाँ पर है, एक सॉलिड में है, ठीक है। और यहाँ पे बताया गया है x minus जो आयन है, जो एनायन का जो रेडियस है वो 250 पिकोमीटर है, ठीक है। अब बताया जा रहा है और पूछा जा रहा है जो इसमें जो कैटायन है ए प्लस, इसका रेडियस कितने होंगे। तो देखो यहाँ पर एक चीज़ समझो, यहाँ पर ये कैटायन है कहाँ पर, कैटायन देखो इस वॉइड में है। और तुम्हें एक चीज़ यहाँ पे जानना है, ये वॉइड किस तरह का वॉइड है। ये जो वॉइड है देखो कितने पार्टिकल से सराउंड हो रहे हैं, देखो एक दो तीन चार पाँच छः, तो सिक्स पार्टिकल से जो वॉइड सराउंडेड होते हैं उसको कहते हैं Octahedral void, ठीक है। तो यहाँ पर जो कैटायन है, कैटायन कहाँ पर एग्जिस्ट कर रहा है, यहाँ पर ये, यहाँ पर देखो, यहाँ, यहाँ पे कौन सा कैटायन है, देखो यहाँ पर है ए प्लस, ए प्लस कहाँ पर है, इस Octahedral void में, ठीक है। तो इस Octahedral void में जो कैटायन है इसका रेडियस कितने होंगे, इसका रेडियस होंगे जो वॉइड का जो रेडियस है वही होंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पर एक, एक रिलेशन तुम लोग समझ लो, जो Octahedral void का देखो रेडियस कितना होंगे ना, Octahedral void के लिए देखो ये सब क्या होता है, ये सब एनायंस है, ठीक है, ये सब क्या होता है एनायंस है, और ये जो वॉइड में है इसमें कैटायन है। तो जो रेडियस रेशियो ऑफ कैटायन जो वॉइड में है और एनायन, ठीक है, ये कितने होते हैं, ये Octahedral void के लिए होते हैं पॉइंट फोर वन फोर, ठीक है। अब यहाँ पे क्या दिया हुआ है, यहाँ पे x minus, x minus, x minus का रेडियस दिया हुआ है कितना, 250 पिकोमीटर। तो तुम्हें कैटायन का रेडियस यहाँ से मिल जाएगा क्योंकि एनायन का रेडियस यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है। एनायन का रेडियस यहाँ पे कितना दिया हुआ है, एनायन का रेडियस दिया हुआ है 250 पिकोमीटर इंटू पॉइंट फोर वन फोर, ये इतना पिकोमीटर आ गया। तो ये अब ये कितना आ रहा है बोलो, 103.5 पिकोमीटर, जो अप्रोक्सीमेटली इक्वल कितना है बोलो, 104 पिकोमीटर। मतलब देखो यहाँ पे कौन सा आंसर ठीक है, ऑप्शन नंबर वन ये।